नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका UPSC Unstoppable में। आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित। और दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल कर आई है। जैसा कि आप जानते हैं, इस समय हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी US की हिस्टोरिक विजिट पर हैं और इन्हीं सब चीज़ों को लेकर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चर्चा बनी हुई है कि किस तरह से विजिट के अंदर चीज़ें सामने आएंगी, कौन-कौन से अग्रीमेंट साइन होंगे, क्या-क्या इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट यहाँ पर होगी। और इसी बीच में, इसी दौरान यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल कर आई है India US रिलेशन को लेकर। India US का जो रिलेशन है जिसमें स्ट्रेटेजिक और ख़ासतौर पर डिफेंस, डिफेंस को लेकर, डिफेंस अग्रीमेंट्स को लेकर, जहां पर डिफेंस रिलेशन जो है उसको लेकर जहां तक बात है, इसको लेकर इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई है। वो ये कि US का जो सेनेट है यानी कि अपर हाउस है, इसके इंडियन कॉकस ने यहां पर यहां पर इंट्रोड्यूस करने जा रहा है, हो सकता है इंट्रोड्यूस करे एक ऐसा बिल जो कि India को nato plus ब्लॉक के अंदर डाल देगा, nato plus ब्लॉक का मेंबर बना देगा। nato को आप सब जानते हैं दोस्तों, ये एक सिक्योरिटी पैक्ट है अमेरिका और उसके कुछ अलाइज जो कंट्रीज हैं, खासतौर पर यूरोपियन कंट्रीज, उनके बीच में ये एक पैक्ट है जो कि कलेक्टिव सिक्योरिटी की बात करता है। एक कंट्री पर अटैक मतलब दूसरी कंट्री पर अटैक। तो ये है US के अलाइज के साथ। हम यहां पर इसके बीच में डिटेल में नहीं जाएंगे, ये सब आप जानते हैं। यहां पर बात हो रही है nato plus ब्लॉक की, ये क्या होता है इसको जानेंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि ये डायरेक्टली हमारे अगर एग्जाम को देखें, एग्जाम पर्सपेक्टिव से पूरी तरह से रिलेटेड है। कैसे? प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन अगर आप देखेंगे, मेंस 2019 में यहां पर क्वेश्चन आया हुआ है, 2018 में, ठीक है, प्रीलिम्स 2018 में यहां पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो मेंस का क्वेश्चन अगर 2019 का अगर आप देखेंगे, कहता है what introduces the friction, what introduces the friction into the ties between US and India, ठीक है, India और US के रिलेशनशिप में जो फ्रिक्शंस हैं यहां पर उनको काउंट करने के लिए कह रहा है, उनको लिखने के लिए कह रहा है कौन से फैक्टर्स हैं जिनसे यहां पर India US में फ्रिक्शन आता है रिलेशनशिप्स में। तो ये इस, इस तरह के जो मेंस में टॉपिक हैं डायरेक्ट आते हैं। अब यहां पर फ्रिक्शन की बात हो रही है तो हो सकता है अगले साल पेपर मेंस में पूछ ले India US रिलेशनशिप जो है वो स्ट्रांग जो हो रही है, उनके अंदर अंदर कौन से वर्किंग पॉइंट्स हैं जिनके जिनके कारण जो रिलेशनशिप है ये और ज़्यादा स्ट्रेटेजिक लेवल पर और ज़्यादा क्लोज होता जा रहा है, इस तरह का क्वेश्चन पूछ सकता है। साथ ही में 2018 का यहाँ पर क्वेश्चन देखेंगे तो यहाँ पर एक एयर डिफेंस सिस्टम के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है जो कि किसका है, जो कि US की टेक्नोलॉजी के ऊपर आधारित है। तो यहां पर आप इसको देख सकते हैं। और GS पेपर टू में आप जानते हैं कि भाई इंटरनेशनल रिलेशन GS पेपर टू में आता है, तो GS पेपर टू से डायरेक्टली ये रिलेटेड है हमारे सिलेबस के हिसाब से। और जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, आप मेरे साथ शाम को छह बजे जुड़ सकते हैं। Unacademy की फ्री लाइव क्लास होती है जिसके अंदर हम वर्ल्ड हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं। तो वर्ल्ड हिस्ट्री को यहां पर हम अच्छे से कवर कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं डिटेल में। साथ ही में मेरे साथ आप पेड कोर्स है ये प्लस Unacademy प्लस का, जिसके अंदर हम बहुत ही डिटेल में एनसीईआरटीज को कवर कर रहे हैं और एनसीईआरटीज नाइन्थ से ट्वेल्थ तक की कवर होगी, हिस्ट्री की सारी एनसीईआरटीज।
कवर होगी नाइन्थ से ट्वेल्थ तक, ठीक है। तो यहाँ पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और Unacademy पे कोई सा भी कोर्स अगर लेना हो तो इस कोड को आप लगा सकते हैं एस एम के लाइव, ठीक है। एस एम के लाइव आप कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी कोर्स को लगाने के लिए। और Unacademy पर आप देख सकते हैं सभी 12, 18 और 24 महीने के यहाँ पर कोर्सेज आपके लिए अवेलेबल हैं। अधिकारी से अधिकारी तक, अभ्या-, अभ्यर्थी से अधिकारी तक का जो सफर है, यानी कि प्री मेंस और इंटरव्यू सभी लेवल पर आपको तैयारी कराई जाएगी। और 2023 के मेंस के लिए भी यहाँ पर आपकी मेंस एनरिचमेंट प्रोग्राम चल रहा है, आंसर राइटिंग कराई जाएगी, मेंटरशिप दी जाएगी, सभी चीज़ें यहाँ पर मिलेंगी, ठीक है। और यहाँ पर लक्ष्य बैच 2024 के लिए आपको यहाँ पर मिलेगा। साथ ही में आपके लिए सभी प्रकार के ऑप्शनल यहाँ पर अवेलेबल हैं। कोड याद रखेंगे एस एम के लाइव, ठीक है, कोड रहेगा एस एम के लाइव। सभी ऑप्शनल आपको अवेलेबल हैं और ऑफलाइन सेंटर पर भी आप दिल्ली में जाकर तैयारी कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि ये जो बिल लाने की बात हो रही है ये कहां पर हो रही है। ये बात की है सेनेट India कॉकस ने। ये कॉकस क्या होता है? सेनेट दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं US का जो पार्लियामेंट है, US के पार्लियामेंट के दो हाउस हैं, अपर हाउस और लोअर हाउस। लोअर हाउस को कहते हैं house of representatives, upper house को कहते हैं सेनेट। तो सेनेट जो है इसके अंदर क्या होते हैं, कुछ ग्रुप्स बने होते हैं, ठीक है, कुछ ग्रुप्स यहां पर बने होते हैं जिनको कॉकस कहते हैं। ये ग्रुप्स क्या होते हैं, ये पार्लियामेंट के जो मेंबर्स होते हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, उन्हीं का कुछ ग्रुप्स बने होते हैं जो क्या करते हैं कि अलग-अलग एजेंडा, अलग-अलग मुद्दों पर काम करते हैं, ठीक है। जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं अलग-अलग ग्रुप्स बने हैं, जैसे पैसिफिक आइलैंड कॉकस, यानी कि पैसिफिक आइलैंड के ऊपर जो पॉलिसीज कैसी होंगी, हाउस की, पार्लियामेंट की कैसी पॉलिसीज होंगी, उन सब चीजों पे यहां पर विचार करेंगे, उनके ऊपर कानून लाएंगे, डिबेट होंगी, जो भी होगा, ये कॉकस, ये जो ग्रुप है इस चीज पर काम करेगा, इस पर फोकस रखेगा। ऐसे ही एक कॉकस, एक ग्रुप बना हुआ है अपर हाउस में US के, जो India US रिलेशनशिप को मॉनिटर करता है, उनके बारे में जैसे डेवलपमेंट चल रही है उस पर बिल लाना, उस पर क्या चर्चा, आगे चीजें कैसे बढ़ाएं, ये सब चर्चा वहां पर होती है और वही बिल लेकर आते आने की बात यहां पर कर रहे हैं, ठीक है। और India US जो कॉकस है, जो, अ, India स्पेसिफिक कॉकस है, ये पहला ऐसा ग्रुप था, पहला ऐसा कॉकस था जो कि किसी कंट्री स्पेसिफिक बना था, और वो कौन सा था, वो India कॉकस था, ठीक है। और अब बाद में आप देख सकते हैं जापान से रिलेटेड भी है और रीजनल रीजन स्पेसिफिक भी है, जैसे इंडो पैसिफिक रीजन के ऊपर भी बना हुआ है, ठीक है। अब यहां पर नेटो 5 के लिए लेकर आ रहे हैं। ये नेटो 5 क्या है, ठीक है। नेटो जैसा कि आप जानते हैं, नेटो एक हमने बताया कि भाई एक सिक्योरिटी अलायंस है। नेटो 5 की यहां पर जो बात करी, अ, की गई है, यहां पर एक सेनेटर लाने की इस बिल को बात कर रहे हैं। इसके अंदर ये एक सिक्योरिटी अरेंजमेंट होगा जो कि होता है अभी जो फिलहाल है एक सिक्योरिटी अरेंजमेंट है जिसमें US और उसके 5 अलाइंड नेशंस इसके साथ हैं, ठीक है।
यहाँ पर आपको पाँच अलाइंड नेशंस आपको देखने को मिलेंगे। कौन कौन से? Australia, New Zealand, Japan, Israel and South Africa, South Korea. अभी कुल मिला के ये सभी मेंबर्स नेटो फाइव के पार्ट हैं और इसके अंदर होता क्या है, डिफेंस और इंटेलिजेंस जो टाइज हैं वो और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं। और इसका सबसे इंपॉर्टेंट फायदा ये है कि अगर कोई कोई कंट्री मेंबर बन जाता है नेटो फाइव की, nato plus की, तो यहाँ पर होता यह है कि बिना प्रेसिडेंट के अप्रूवल के भी टेक्नोलॉजीज और डिफेंस जो टेक्नोलॉजीज है वो ट्रांसफर हो जाती हैं इन कंट्रीज में आपस में। यानी कि प्रेसिडेंट को यहाँ से बीच में से निकाल दिया जाता है। अब डायरेक्ट रिलेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गए। प्रेसिडेंट कैसे आएँगे, प्रेसिडेंट की पॉलिसीज क्या होगी, प्रेसिडेंट की आइडियोलॉजी क्या होगी, यानी कि ये चीज़ें फिर मैटर नहीं करेंगी और ज़्यादा क्लोजनेस नेशंस में, रिलेशंस में, डिफेंस टाइज के अंदर आ जाती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बिना ब्यूरोक्रेटिक झमेले के, बिना ब्यूरोक्रेटिक हैसल के यहाँ पर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हो जाती है। ठीक है, ये सारी चीज़ें। और सेम डिमांड 2016 में, 2019 में भी उठी थी। 2019 में भी ऐसी डिमांड उठी थी जो कि कहता है कि इनके जो आर्म्स एक्सपोर्ट कंट्रोल एक्ट है इसके सेक्शन थ्री बी में कुछ अमेंडमेंट कर दिए जाए और India को यहाँ पर ऐड कर दिया जाए। जैसे ही India इस अमेंडमेंट के थ्रू इसमें ऐड होगा एक इस इस एक्ट के अंदर, तो यहाँ पर क्या होगा, India पार्ट बन जाएगा nato plus का। तो ऐसी डिमांड 2019 में पहले भी उठ चुकी है और यहाँ पर वही बात बताई गई है। ये जो nato plus है ये थोड़ा अलग होता है किससे, मेजर नॉन नेटो अलाइज से। आपने एक शब्द और सुना होगा, मेजर नॉन नेटो अलाइज, जिसके अंदर India को शामिल करने की आज से दो साल पहले, डेढ़ साल पहले बात भी चल रही थी। ठीक है, हालाँकि India उसका पार्ट नहीं है। यहां पर देखते हैं मेजर नॉन नेटो अलाई क्या होता है। देखिए दोस्तों, ये टर्म्स एग्जाम में आ सकते हैं, क्यों? प्रीलिम्स और मेंस की जहां तक बात है, क्योंकि ये लोग, ये ये जो टर्म्स हैं ये न्यूज़ के अंदर बनी हुई हैं और जब न्यूज़ में बनी है तो इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, तो हमें इनके बारे में पता होना चाहिए। nato plus kya hai, मेजर नॉन नेटो एलाई क्या है, और US के साथ हमारे हर साल एक दो एक दो नए इनिशिएटिव शुरू होते हैं, एक दो नए एक दो नए अग्रीमेंट साइन होते हैं, या फिर कहीं ना कहीं हमारी डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट्स बढ़ती है, कुछ कुछ डेवलपमेंट होती रहती है। तो US India रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत ज्यादा डेवलपमेंट होती है, नजर बनाए रखना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मेजर नॉन नेटो अलाई जो है ये एक तरह का स्टेटस है, एक डेजिग्नेशन है जो कि दी जाती है उन कंट्रीज को जो बहुत स्ट्रेटेजिकली US के साथ अलाइंड है, स्ट्रेटेजिकली US के साथ क्लोज है, बहुत स्ट्रेटेजिकली US के साथ काम करते हैं। ठीक है, मेजर नॉन नेटो अलाई। लेकिन यहां पर ये जो countries major non NATO ally बनती हैं ये नेटो ट्रीटी का पार्ट नहीं होती, नेटो मेंबर नहीं होती, ये एक तरह की डेजिग्नेशन है जो कि उन्नीस सौ सत्तासी में इसको क्रिएट किया गया था, उन्नीस सौ सत्तासी में इसको बनाया गया था। इसके अंदर क्या मिलता है, इसमें लोन्स मिल जाते हैं जिसमें आप सप्लाईज खरीद सकते हैं, मटेरियल्स, इक्विपमेंट्स, ये सब ले सकते हैं। साथ ही में US के यहाँ पर US ओन जो वॉर रिजर्व स्टॉक पाइल है, यानी कि US के हथियार जो हैं वो आपके देश में आप रख सकते हैं, डिप्लॉय कर सकते हैं। तो एक तरह से लगभग nato जैसी ही यहाँ पर, यहाँ पर फैसिलिटी मिलती है। लेकिन nato में क्या होता है, nato का एक जो सबसे पावरफुल क्लॉज है वो है कलेक्टिव सिक्योरिटी, यानी कि एक nato एलाई पर अटैक मतलब सब पर अटैक, तो वो चीज यहाँ पर नहीं होगी। बाकी ये सब फैसिलिटी यहाँ पर दिखती है। और अभी 18 मेजर नॉन nato एलाइज आपको देखने को मिलेंगे। ये सारी कंट्रीज जो हैं ये आपको मेजर नॉन nato एलाइज दिखती हैं। ये है nato, ये है nato, और यहाँ पर आपको ये नॉन nato अलाई दिखेंगे। हमारे नेबरहुड में पाकिस्तान भी मेजर नॉन nato एलाई आपको एक कंट्री देखने को मिलती है, ठीक है। तो कल, कल को अगर क्वेश्चन आता है मेजर नॉन nato एलाई पे, तो हमारे नेबरहुड में बात करें तो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है, म्यांमार के बाद थाईलैंड और उसके बाद हमारे नेबरहुड में directly Pakistan major non NATO ally आपको दिखता है, ठीक है। इसके अलावा अभी नए और अग्रीमेंट्स साइन होने की चर्चा चल रही है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर विजिट पर है, हिस्टोरिक विजिट पर, और यहाँ पर नए अग्रीमेंट साइन हो सकते हैं। दो नए अग्रीमेंट के लिए यहाँ पर नेगोशिएशन शुरू होने वाली है। ये दो नए अग्रीमेंट कौन से हैं? इसका नाम, एक अग्रीमेंट का नाम है सिक्योरिटी ऑफ सप्लाई अग्रीमेंट और दूसरे का नाम है रेसिप्रोकल डिफेंस प्रोक्योरमेंट अग्रीमेंट। यानी कि एक है सिक्योरिटी ऑफ सप्लाई अग्रीमेंट और दूसरा है RDP, reciprocal on debate procure, reciprocal on defence procurement RDP. ये दो जो अग्रीमेंट है इनके लिए नेगोशिएशन शुरू होने वाली है और ये अग्रीमेंट जब साइन होंगे तो ये क्या करेंगे? ये अग्रीमेंट जब साइन होंगे तो India की लॉन्ग टर्म सप्लाई चेन को स्टेबिलिटी देंगे, किसमें, और हमारे डिफेंस और सिक्योरिटी को और बढ़ाएँगे। कहने का मतलब है यहां पर यह होगा कि जो India की कंपनीज होंगी, जो India की कंपनीज होंगी वो डायरेक्टली प्रोक्योरमेंट कर पाएँगी किनसे, जो US का डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस है उसके साथ इनकी क्लोजनेस बढ़ जाएगी, इनके अग्रीमेंट्स साइन हो जाएँगे आपस में। तो US के डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस जो है उनके कॉन्ट्रैक्ट्स को यहाँ पर एनफोर्स किया जा सकता है। और जब कोई प्रोक्योरमेंट करनी होगी, US से कुछ खरीदना होगा, किसी इक्विपमेंट की, किसी हथियार की, किसी बड़ी डिफेंस इक्विपमेंट की सर्विस के लिए सर्विस करनी होगी, तो यहाँ पर जो डिफेंस डिपार्टमेंट है वो डायरेक्ट प्राइवेट कंपनीज से India में डील कर सकता है। इससे क्या होगा, India के अंदर India के अंदर इनोवेशन आ सकता है, क्योंकि India की कंपनीज डिफेंस डिपार्टमेंट जो है US का उसके साथ मिलकर काम कर सकती हैं, उनसे प्रोक्योर कर सकती हैं। यानी कि यहाँ पर जो प्रोसेस है वो और स्मूथ हो जाएगा, ठीक है, इंफॉर्मेशन शेयरिंग का और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर, यानी कि कंपनी जो हमारा इकोसिस्टम है यहाँ पर इनोवेशन का डिफेंस सेक्टर में उसको बूस्ट मिलेगा। साथ ही में यहाँ पर बात करें तो एक और हिस्टोरिक चीज हुई है हाल ही में, जो US है वो राजी हो गया है, US ने यहाँ पर एग्जीक्यूटिव अग्रीमेंट दे दिया है, एग्जीक्यूटिव यहाँ पर गो अहेड मिल गया है किसके द्वारा, ये US की सर, सरकार के द्वारा कि India के साथ मिलकर जेट इंजन्स बनाए, एफ चार सौ चौदह जेट इंजन्स India के साथ मिलकर बनाए, यानी कि ये एक टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होने वाला है और ये सबसे बड़ा टेक्नोलॉजी ट्रांसफर है US किसी कंट्री को जो कर रहा है और India को जो कर रहा है, ये सबसे बड़ा टेक्नोलॉजी ट्रांसफर है कि जेट इंजन्स US India के साथ मिलकर बनाएगा और India को ये बहुत बड़ा एज देने वाला है क्योंकि India के जो तेजस हवाई जहाज हैं उनमें इन जेट इंजन्स को बनाया लगाया जाएगा, India में बनाकर जॉब्स क्रिएट होंगी, इनोवेशन होगा, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होगा और ये जो इंजन बनेगा India के लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस को, तेजस के लिए, तो China के जो एयरक्राफ्ट्स हैं उनसे बेटर इंजन India को मिल सकता है अगर India यहां पर यहां पर जैसे ही India के लिए फाइनलाइज होगा अग्रीमेंट, एग्जीक्यूटिव गो अहेड मिल गया है, यानी कि वहां की जो पार्लियामेंट है वो भी इसको अप्रूवल देगी और फिर फाइनली डील पूरी सेट हो जाएगी India के लिए, India के साथ मिलकर जेट इंजन US बनाएगा। साथ ही में अगर बात करें US India रिलेशनशिप के, तो अभी 2023 की ही अगर बात करें तो 2022-23 में US जो है India का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर था। इन नंबर्स को याद रखना है, India US रिलेशनशिप बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि भाई India का लार्जेस्ट सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है यूएसए, तो आपको पता होना चाहिए कि ट्रेड बढ़कर कितना हो गया है हमारा 128 बिलियन डॉलर, 128 बिलियन डॉलर का हमारा बायलैटरल ट्रेड है India और US के बीच में। साथ ही में यहां पर बिगेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। उसके अलावा रीजनल और अलग-अलग फोरम्स में India और US जहां पर पिछले एक दो साल में एंगेजमेंट जहां पर सबसे ज़्यादा बढ़ी है, तो आप देख सकते हैं क्वाड में, और ये 2022 में ही दो नए इनिशिएटिव सामने आए थे, एक आईपीईएफ और साथ में आई टू यू टू, ठीक है, India, इसराइल, US और यूएई, ये जो नया यहाँ पर ग्रुपिंग है। इसके अलावा India जो है चार फाउंडेशनल अग्रीमेंट भी 2020 तक साइन कर चुका था। चार फाउंडेशनल अग्रीमेंट कौन से हैं मुझे कमेंट बॉक्स में नाम बताएंगे। तो इतनी सारी चीजों को देखते हुए India का जो है एंगेजमेंट काफी अच्छा हो चुका है US से, इसीलिए हो सकता है कि यहां पर इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए जब इतना ज्यादा डिफेंस टाइज बढ़ रही हैं तो हो सकता है US की पार्लियामेंट में जरूर ये बिल आए कि India को NATO plus में जोड़ा जाए, ठीक है। तो यहां पर बताएंगे कि which of the following islands is not the US overseas territory, इनमें से कौन सा आइलैंड है जो कि US की ओवरसीज टेरिटरी नहीं है, यानी कि US की एक टेरिटरी नहीं है, बताएंगे कौन सा ऐसा आइलैंड है, Guam island, Puerto Rico, Baker island या फिर रीयूनियन आइलैंड, ठीक है, ठीक है। तो ये है कहां पर रीयूनियन आइलैंड जो है कहां पर है, ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। गुआम पैसिफिक में मिलेगा, पोर्टोरिको आपको अटलांटिक में मिलेगा, बेकर आइलैंड आपको पैसिफिक में मिलेगा। रीयूनियन आइलैंड कहां पर मिलेगा कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मुझसे इंस्टाग्राम पे कनेक्ट करने के लिए कोई भी डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भेज सकते हैं। पीडीएफ के लिए जुड़ना होगा टेलीग्राम पर और मेल कर सकते हैं अगर कोई भी डाउट हो। तब तक पढ़ते रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे। जय हिंद दोस्तों।